दीपावली को लेकर मिट्टी कलाकारों की हालत खराब, बेरोजगारी व सरकारी उपेक्षा से जूझ रहा कारोबार। बागाह क्षेत्र के दर्जनों गांवों में कुम्हार पीड़ितों ने मिट्टी कारोबार का काम वर्षों से चलते आ रहा है, जहां कारोबारी कड़ी मेहनत करके मिट्टी के बर्तन तैयार करते हैं, जिनकी जरूरत पर्व त्योहारों पर अधिक पड़ती है। वहीं इस साल दीपावली पर्व, छठ पर्व और भैया दूज में उनको अधिक बिक्री की उम्मीद है। बागाह नगर के साथ साथ प्रखंड के कारोबारियों द्वारा यूपी Bihar के कई जगहों पर भी इसको भेजा जाता है। उनका कहना था कि बारिश नहीं होने से भले ही तमाम दिक्कत हुई है, लेकिन उन्होंने दीपावली, छठ पूजा और भैया दूज के लिए सारी तैयारियां पूरी कर ली है, जिसे नगर समेत बागाह एक व दो प्रखंड के कई गांवों में मिट्टी से कई तरह के बर्तनों को बनाया जाता है। सिर्फ त्योहारों में रहता है मिट्टी के बने बर्तनों का महत्व। मिट्टी से कई तरह के बर्तन बनाने वाले कुम्हारों का कहना है कि इसका महत्व सिर्फ आने वाले पर्व और त्योहारों में रह जाता है। लोग धीरे धीरे मिट्टी के बर्तनों का उपयोग करना भूल गए हैं। इससे जुड़े लोगों का कहना है कि हम लोगों को साल भर इसी काम से फुर्सत नहीं मिलती थी, लेकिन धीरे धीरे समय बदल गया और अब यहाँ कारोबार शायद विलुप्त होने की राह देख रहा है। काम के हिसाब से नहीं मिलता है मजदूरी। कुम्हारों का कहना है कि मिट्टी से बर्तन बनाने की माने तो इसमें जितना परिश्रम है उस हिसाब से लोग मजदूरी नहीं दे पाते। कारोबारियों का कहना है कि नदी, तालाब, पोखरे से मिट्टी लाना, उसको कड़ी मेहनत से तैयार करना, आग में पकाना, फिर उस पर रंग चढ़ाना, इसमें काफ़ी श्रम लगता है। हालांकि विगत सौ सालों से अधिक इस कारोबार में लोग लगे हुए हैं। रामेश्वर पंडित, गोविंद पंडित, बालचंद पंडित, पिंटू पंडित, कमल पंडित ने बताया कि इस बार दीपावली व छठ पूजा को लेकर कारोबार अच्छा होगा। सीमावर्ती इलाकों में भेजी जाती है मिट्टी के बर्तन। थाना क्षेत्र के दर्जनों जगहों पर बने मिट्टी के बर्तनों को सीमावर्ती इलाकों में भेजा जाता है, जिससे इससे जुड़े कारोबारियों को बढ़िया आमदनी होती थी। वहीं दिवाली, छठ, गोवर्धन पूजा, पंचमी पूजा, नवमी पूजा में इन बर्तनों को बनाकर रख लेते थे, जिनको दूर दरार तक भेजा जाता था। लेकिन आधुनिकता के दौर में मिट्टी कारोबार पूरी तरह दम तोड़ रहा है। इससे जुड़े लोगों ने माने तो आज तक इस पर कोई ठोस कदम नहीं उठाया गया, जिससे इसको बेहतर बनाने में सहयोग मिल सके। बाघा से संवाददाता अमन कुमार यादव की रिपोर्ट।
हम लोगों का सामान जो है तैयारी कर रहे हैं और जो है कि हम लोगों का यथी जो वैल्यूशन धीरे धीरे विलुप्त होता जा रहा है और सही कीमत नहीं मिल रहा है। चाइनीज़ के चलते
क्या नाम रहा आपका?
रामेश्वर पंडित।